Hello students, welcome back in the next session of GK. आज हम करने वाले हैं Famous Temple of India. So जैसे कि आपको पता है फेमस मॉन्यूमेंट्स हो गए या टेम्पल हो गए, इससे रिलेटेड कभी ना कभी क्वेश्चंस आते रहते हैं। सो, इसीलिए इस सेशन में हम देखने वाले हैं इंडिया में जितने भी Famous Temple है। वैसे इंडिया में अगर आप देखोगे तो बहुत सारे फेमस टेम्पल्स हैं, लेकिन हम एक नेशनल लेवल एग्जाम के हिसाब से देख रहे हैं, ना कि स्टेट लेवल एग्जाम के हिसाब से। तो इसलिए हम जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड कुछ सिलेक्टेड टेम्पल्स हैं उनके बारे में आज देखने वाले हैं, ठीक है। First temple is Badrinath temple, जो कि उत्तराखंड में है। टेम्पल का नाम और टेम्पल की लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। बाकी अगर वो टेम्पल आपके स्टेट का है तो आपको उसके बारे में अच्छे से पता ही होगा। ये आपके ना इंटरव्यू के हिसाब से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज आपको अपने स्टेट के बारे में या अपने लोकेशन के बारे में पक्का क्वेश्चन आता है इंटरव्यू में भी, ठीक है। सो बद्रीनाथ टेम्पल कहाँ है, कौन से भगवान का है, ये सब हमें पता होना चाहिए। तो बद्रीनाथ टेम्पल जो है ये अलकनंदा रिवर के पास सिचुएटेड है, ठीक है। यहाँ पे लॉर्ड बद्रीनाथ ही रहते हैं। तो बद्रीनाथ जो है वो एक भगवान है। ये कहाँ पे है? तो चमोली डिस्ट्रिक्ट जो है उत्तराखंड में, वहाँ पे है। ओके, तो ये चमोली डिस्ट्रिक्ट में है और ये माना जाता है कि जो चार धाम होते हैं हिंदू रिलीजन में, उसमें से एक ये चार धाम का पार्ट है। टोटल 108 टेम्पल है जो लॉर्ड विष्णु के लिए ही डेडिकेटेड हैं, तो ये उसमें से एक है, ठीक है। इस टेम्पल में कुछ मतलब ऐसे फेमस फेस्टिवल्स भी होते हैं, जैसे अगर आप देखोगे वैष्णो माता हो गई, उसके बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे। तो वैष्णो देवी जो है वहाँ पे 9 दिन का जो नवरात्र होता है वहाँ पे बहुत ही भीड़ होती है। तो उसी तरीके से इस मंदिर में भी माता मूर्ति का मेला और बद्री केदार फेस्टिवल होता है। तो जो माता मूर्ति है वो बद्रीनाथ जो गॉड है उनकी मॉम मानी जाती है, माता मानी जाती है, तो उनकी पूजा की जाती है सितंबर में। तो एक उधर का ये मेला होता है और एक और फेस्टिवल जो बद्री केदार मैंने बताया वो भी सेलिब्रेट किया जाता है। तो बद्रीनाथ और केदारनाथ टेम्पल जो है उधर दोनों मिला के यहाँ पे लोग आते हैं, ठीक है। इस मंदिर का आप ये भी देखोगे कि मैक्सिमम टाइम तो ये मंदिर क्लोज ही रहता है, बिकॉज यहाँ पे वेदर बहुत ही हार्श रहता है। ओके, नेक्स्ट है sun temple Orissa. This is very famous temple, ये आपको हिस्ट्री बुक में भी मिल जाएगा, ठीक है। तो ये उड़ीसा में लोकेटेड है और बहुत ही ब्यूटीफुल मंदिर है ये। तो सन टेम्पल जो है ये कोणार्क जो एक टाउन है वहाँ पे सिचुएटेड है, पुरी डिस्ट्रिक्ट ऑफ उड़ीसा में। इसका आर्किटेक्ट बहुत ही सुंदर है एंड जैसे कि सन टेम्पल इसका नाम है तो उससे आप समझ सकते हो ये भगवान सूर्य या गॉड सन को डेडिकेटेड है। इस मंदिर का जो शेप है वो एक चैरियोट की तरह बिल्ड है, ठीक है। चैरियोट क्या होता है? रथ। और अगर आप इसको एक पूरा व्यू देखोगे, इसके और भी आपको बहुत सारे फोटोज़ मिल जाएंगे। आप देखोगे तो ये ऐसा लगेगा कि कुछ घोड़े जो हैं वो इस रथ को खींच के ले जा रहे हैं, इस टाइप का इसका स्ट्रक्चर बनाया गया है। बहुत ही पुराना मंदिर है ये, थर्टीन सेंचुरी में बिल्ड किया गया था और एक किंग थे नरसिम्हा देव, उनकी तरफ से ये बिल्ड करवाया गया था, ठीक है। ये लॉर्ड कृष्णा को डेडिकेटेड है।
तो लाइक एवरी टेंपल, इस टेंपल से भी आप देखोगे कुछ लेजेंड या कहानियाँ टाइप का रिलेटेड है। तो इसमें ये माना जाता है कि जो भगवान कृष्ण थे उन्होंने अपने ही एक बेटे को कुछ श्राप दे दिया था, तो उनके बेटे को श्राप से मुक्ति पाने के लिए तो वो सूर्य भगवान की पूजा करते थे, कुछ ऐसा इससे लेजेंड रिलेटेड है। नेक्स्ट है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट टेंपल है। साउथ इंडिया के कुछ कुछ टेम्पल्स जो है ना आप देखोगे वो हिस्ट्री की बुक में मेंशनड है। तो ये ना ही सिर्फ स्टैटिक जीके के हिसाब से, ये एक हिस्ट्री के हिसाब से भी इंपॉर्टेंट टेम्पल हो जाता है। This is Brihadeeswara temple. Okay, Brihadeeswara temple ये तमिलनाडु में सिचुएटेड है। सो बृहदेश्वर टेम्पल जो है ये one of the largest South Indian temple है जो थंजावुर तमिलनाडु में सिचुएटेड है। ये question not in MNS but CDS में ये क्वेश्चन आया हुआ है, तो आप समझ सकते हो इस टेम्पल की इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है। क्योंकि ये जिन किंग ने बनाया है उनका भी काफ़ी मेंशन है हिस्ट्री में। The king name is Raja Raja Chola one. Okay, eleventh century का ये टेम्पल है, बहुत पुराना टेम्पल है और ये लार्जेस्ट टेम्पल भी है साउथ इंडिया का। जो चोलास थे, ये आपने पढ़ा होगा, चोला चेरा पांड्या, ठीक है, ये साउथ इंडिया के ही रहे हैं तीनों एम्परर्स। तो जो चोला एम्परर्स थे ये जाने जाते थे फॉर एडमिरेशन ऑफ आर्ट, मतलब इन लोगों को आर्ट बहुत ही पसंद था। तो इसलिए आप देखोगे जैसे मुगल्स के बारे में भी कहा जाता है कि उनको आर्ट एंड बिल्डिंग ये सब चीज़ें बहुत ही पसंद थी, तो उन्होंने काफ़ी बिल्डिंग्स और ये सब मॉन्यूमेंट वगैरह बनवाए हैं, तो उसी तरीके से इनको भी इसीलिए जाना जाता है। ये काफ़ी ग्रैंड टेम्पल माना जाता है और इस टेम्पल को ग्रेनाइट स्टोन से बनवाया गया है, ठीक है। इसको जिन्होंने बनाया है और ये टेम्पल बिल्ड किया गया है on the principle of Vastu Shastra. ये भी एक हिंदुइज्म बिलीव ही है, तो उस हिसाब से ये बनवाया गया है। और ये टेम्पल जो है ये लॉर्ड शिवा को डेडिकेटेड है, ये भी आपको पता होना चाहिए। प्लस इस टेम्पल को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी मिला है। Next is Somnath temple Gujarat. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टेम्पल है। तो जो सोमनाथ टेम्पल है ये ओल्डेस्ट पिलग्रिमेज सेंटर है इंडिया का, और इसको आपको एंशिएंट जो भी बुक्स है जैसे शिव पुराण, श्रीमद् भागवत गीता, ऐसे ऐसे जो बुक्स हैं उसमें भी आपको इस सोमनाथ टेम्पल का रेफरेंस मिलेगा। सोमा मतलब होता है मून गॉड, इसलिए सोमनाथ मतलब क्या है, protector of the moon god. तो जो मून गॉड को प्रोटेक्ट करते हैं या प्रोटेक्टर हैं उनका ये टेम्पल बनाया। तो जैसे मैंने बताया हर टेम्पल से आप देखोगे कुछ ना कुछ कहानियाँ जुड़ी होती है कि ये टेम्पल इस तरीके से बना या ये टेम्पल इस सिचुएशन के बाद बना। तो इस टेम्पल का जो लेजेंड है वो रिलेटेड है मून गॉड से, ठीक है। ये जो टेम्पल है ये बारह जो ज्योतिर्लिंग है इंडिया में उसमें से ये एक टेम्पल माना जाता है। Plus one more important thing जो मैंने शायद आपको हिस्ट्री में बताया भी है, इस टेम्पल को बहुत बार लूटा गया है मोहम्मद गजनवी, खिलजीज और ऐसे लोगों की तरफ से, ठीक है। इन टोटल अगर आप देखोगे तो सेवनटीन टाइम्स इस टेम्पल पे अटैक हुआ है। कभी मतलब इस मंदिरों में आपको पता है वैसे भी बहुत ही चढ़ावा चढ़ता है, तो गोल्ड वगैरह जो भी हो गया वो सब आते थे और लूट के लेकर चले जाते थे। तो ये जो टेम्पल आप देख रहे हो ना इमेज में, ये मतलब पूरा एकदम एंशिएंट वाला नहीं है, इसको बहुत ही बार रिकंस्ट्रक्ट करवाया गया है। ओके, Next is Kedarnath temple Uttarakhand. इसके बारे में तो I am sure सबको पता ही होगा। ये भी एक बहुत ही अच्छा मंदिर है। मंदिर सारे ही अच्छे होते हैं, लेकिन ये एक बहुत ही मतलब पॉपुलर साइट है, ठीक है। सो ये कहाँ सिचुएटेड है? सिचुएटेड है ये हिमालयन रेंज गढ़वाल में, ठीक है। गढ़वाल कहाँ है? उत्तराखंड में। केदारनाथ जो है ये one of the most sacred shrines माना जाता है पूरे वर्ल्ड का, नॉट ओनली इंडिया। ये एक शिवा का ही माना जाता है कि टेंपल है शिवा के लिए ही, और ऐसा माना जाता है कि इसको पांडवास जो हैं उन्होंने बिल्ड करवाया है। और ये भी माना जाता है कि इस टेंपल को बाद में रिस्टोर करवाया गया बाय आदि शंकराचार्य एट्थ सेंचुरी में। ये जो मंदिर है यहाँ जाना बहुत मुश्किल होता है, जैसे वैष्णो देवी में बहुत ही चढ़ाई करनी पड़ती है, वैसे यहाँ पे भी आप बहुत ही हिली एरिया है ये, और आपको ऑलमोस्ट फोर्टीन किलोमीटर तक चल के जाना पड़ेगा। और ये पूरा ग्लेशियर से सराउंडेड है जैसे आपको दिख रहा है, ठीक है। तो बद्रीनाथ की तरह ही ये, ये भी जो मंदिर है ना मैक्सिमम टाइम क्लोज रहता है, क्योंकि विंटर में अगर यहाँ पे कोई जाने की कोशिश करे तो वो फंस सकता है। नेक्स्ट इज सांची स्तूपा जो कि मध्य प्रदेश में है, ठीक है। तो सांची स्तूपा ये भी आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा। ये जो स्तूपा है इसके आसपास आप छोटे-छोटे स्तूपास और मोनेस्ट्रीज देख सकते हो। सांची स्तूपा जो है ये आर्किटेक्चरल मार्बल माना जाता है एंड ये बिलीव किया जाता है कि जो लॉर्ड बुद्धा थे उनका ये एक घर रहा है, ठीक है। जो ग्रेट स्तूपा है ये एक बहुत ही, अ, बड़ा पिलग्रिमेज साइट है स्पेशली बुद्धिस्ट लोगों के लिए। और ऐसा माना जाता है कि इंडियन एम्परर जो अशोका है, अशोका द ग्रेट, उन्होंने ये बिल्ड करवाया था थर्ड सेंचुरी में। ये ओल्डेस्ट स्टोन स्कल्पचर, अ, है कंट्री का, ये भी माना जाता है। और ये यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। तो मैंने आपको जो यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट करवाए हैं उसमें भी आपने ये चीज़ पढ़ा होगा, ठीक है। और ये मौर्यन एरा जो है उस टाइम से ही बना हुआ है। सो लाइक आई सेड काफ़ी ओल्ड ये, अ, वो है हेरिटेज साइट है। इसमें एक ये बात भी बताई जाती है that there are four gateway surrounding the stupa and वो चारों गेटवे अलग-अलग सिंबल या इमोशन के लिए, अ, रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे कि love, peace, courage and trust. Okay, next is Ramanatha Swamy temple जो कि तमिलनाडु में है। साउथ साइड में आप देखोगे बहुत ही ज़्यादा मतलब ऐसे आपको टेंपल देखने के लिए मिलेंगे। तो रामेश्वर जो है ये एक स्मॉल आइलैंड टाउन है तमिलनाडु में और इसको भी वन ऑफ द चार धाम माना जाता है जो हिंदू का है। एज पर लेजेंड्स, मतलब जो इनके पीछे कहानियाँ हैं मंदिर के पीछे, ये बताया जाता है कि जो लॉर्ड राम है वो अपनी वाइफ के साथ यहाँ पे आए थे जब उन्होंने, अ, रावण को डिस्ट्रॉय कर दिया था, ठीक है। तो रामेश्वर उधर से भी या रामनाथ स्वामी जो है उधर से आप समझ सकते हो कि ये राम भगवान से कुछ तो रिलेटेड है, ठीक है। तो रावण एक ब्राह्मण था, ऐसा कहानी में बताया जाता है। तो ब्राह्मण को मारने के बाद राम भगवान यहाँ पे प्रे करने आए थे लॉर्ड शिवा से एंड उन्होंने हनुमान जी को, अ, मतलब बोला था कि आप काशी में जाइए।
और शिवालिंगा जो है वो आप लेकर आओ, ऐसा उनको बोला। एंड मीनवाइल जब ये सब हो रहा था, माता सीता जो थी उन्होंने एक स्मॉल लिंगम बनाया। What is लिंगम? ये बेसिकली एक टर्म दिया गया है जो गॉड मतलब कुछ एनर्जी जो क्रिएट होती है उसके लिए। तो यहाँ पे कुछ ऐसे लिंगम्स या लिंगा आपको देखने के लिए मिलेंगे इस मंदिर में। इवन आज भी अगर आप जाओगे तो इसी तरीके से उसी ऑर्डर में पूजा होती है। एक तो हनुमान जी जो लिंगम लेकर आए उसका नाम रखा गया विश्वलिंगम, एंड जो माता सीता ने बनाया उसका नाम था रामलिंगम। तो उसी तरीके से आज भी इस मंदिर में पूजा होती है। पहले विश्वलिंगम की पूजा होती है, उसके बाद रामलिंगम की पूजा होती है। Next is Vaishno Devi temple जो कि जम्मू एंड कश्मीर में है, ठीक है। So this is also one of the most holiest site for Hindu pilgrimage. ये वैष्णो देवी का टेम्पल है और ये माउंटेन्स में सिचुएटेड है। इसके पीछे जो कहानी है वो तो मेरे को लग रहा है सबको पता होगा, बिकॉज इसके ऊपर काफ़ी सारे टीवी शोज़ वगैरह भी आते थे, जैसे रामायण या महाभारत आता है तो इसमें भी ऐसा ही था कि एक यंग गर्ल थी जिसका नाम वैष्णवी था, उसको एक ब्लैक मैजिशियन जो भैरवनाथ, जिनकी पूजा भी होती है यहाँ पे, भैरवनाथ का मंदिर भी है, ठीक है, वो उनको चेस कर रहे थे। सो, उनसे बच के ये जहाँ जहाँ जा रही थी, मतलब एक ऐसा भी यहाँ पे जगह है जहाँ पे वो अपने बाल वगैरह धोती है, तो वहाँ पे एक रिवर फ्लो करता है, उसको भी इन्हीं के नाम से दिया गया है। जहाँ पे इसको भैरवनाथ को किल किया गया था उधर उनका टेम्पल है। सो, ऐसा माना जाता है जब माता ने उनको बिहेड किया, मतलब उनका गला काट दिया, उसके बाद उनको जो भैरवनाथ थे उनको अपनी मिस्टेक रियलाइज़ हुई और उन्होंने उनसे माफ़ी मांगी, क्षमा मांगी। उसके बाद जो माता है उन्होंने उनको ब्लेस किया ये बोल के कि ये जो पिलग्रिमेज साइट बनेगा इसमें आपका भी एक टेम्पल होगा जो भैरवनाथ टेम्पल है। एंड कोई भी अगर आता है जर्नी करने वहाँ पे तो उसकी जर्नी तभी कंप्लीट होगी जब भैरवनाथ के दर्शन भी वो करेंगे। इस मंदिर में आप देखोगे हज़ारों की संख्या में लोग जाते हैं, मतलब अगर आपने कभी विज़िट किया होगा बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहता है। नेक्स्ट है सिद्धि विनायक टेम्पल जो कि महाराष्ट्र में है। तो लॉर्ड गणेशा का ये टेम्पल है, ठीक है। सो ये लोकेटेड है प्रभा देवी में जो कि मुंबई में है। और मुंबई में आपको पता है गणेश चतुर्थी या गणेश का जो भी फेस्टिवल होता है वो बहुत अच्छे से धूमधाम से मनाया जाता है। तो ऐसे एट गणेश के टेम्पल्स है, उसमें से ये वन ऑफ देम है। ये सबसे रिचेस्ट टेम्पल माना जाता है इंडिया का, यहाँ पे बहुत ज़्यादा चढ़ावा चढ़ता है। अभी इसके मंदिर के पीछे भी है ये लॉर्ड गणेशा के ऊपर भी बहुत सारी कहानियाँ हैं। ये तो हम मतलब बचपन में जो गणेशा वाली मूवीज़ आती थी वहाँ पे भी हमने देखा होगा। गणेश जी को ये मतलब वरदान मिला था कि जब भी पूजा होगी गणेश जी की पूजा सबसे पहले होगी। तो इवन हम दिवाली में भी जब पूजा करते हैं गणेश जी की आरती वगैरह सबसे पहले गाते हैं, तो ये चीज़ इनको मतलब एक वरदान टाइप का मिला था। तो यही चीज़ यहाँ पे बताई है कि जो लॉर्ड गणेशा है उनकी पूजा सबसे पहले की जाती है।
गणेश भगवान को और अलग अलग नामों से भी जाना जाता है, जैसे कि विघ्नहर्ता हो गया, ठीक है। विघ्नहर्ता मीन्स जो आपके सारे दुख हर ले। इस मंदिर में जो वुडन डोर है वहाँ पे एट इम्प्रेशंस बने हैं लॉर्ड गणेशा के, जिसको अष्ट विनायक भी बोला जाता है। Okay, now please remember that I am telling all this fact और स्टोरीज जस्ट सो दैट कि आपको उस स्टोरी से या किसी चीज़ से ये लोकेशन याद हो जाए। आपसे कोई भी एग्ज़ाम में इतना मतलब डीपली रिलीजियस चीज़ नहीं पूछने वाला, जो भी आएगा मैंने आपको पहले ही बता दिया है टेम्पल का नाम और उसका लोकेशन, आपको इससे ज़्यादा नहीं आएगा। और कुछ जो साउथ के फेमस टेम्पल्स हैं उनसे उनका ये भी क्वेश्चन आता है कि किसने बनवाया है, तो ये तीन चीज़ आपको बस पता होनी चाहिए, उससे ज़्यादा आपसे नहीं पूछेगा। बाकी जो भी मैं आपको बता रही हूँ जस्ट इसलिए बता रही हूँ एक स्टोरी की वजह से आप थोड़ा कनेक्ट कर पाओ और आपको अच्छे से याद हो पाए। Okay, so what is this Gangotri temple जो कि है उत्तराखंड में। ओके, ये भी हिमालयन रेंज में ही है, उत्तराखंड के डिस्ट्रिक्ट उत्तरकाशी में। गंगोत्री टेम्पल जो है ये छोटा चारधाम यात्रा का एक पार्ट है। उत्तराखंड में बहुत सारे टेम्पल्स हैं, तो यहाँ पे छोटा चारधाम होता है तो उसका ये एक पार्ट है। जैसे टेम्पल का नाम आपको दिख रहा है गंगोत्री, तो ये गंगा जो रिवर है उससे रिलेटेड है। आपको अगर थोड़ा सा भी लॉर्ड शिवा के बारे में पता होगा या आपने कुछ इसका सीरियल वगैरह भी देखा होगा तो आपको पता है उनकी जो जटाएँ हैं उधर से गंगा बहती है, ऐसा माना जाता है। तो यही वो मंदिर है या यही वो ओरिजिन है जहाँ मतलब मार्क किया जाता है इस टेम्पल से ही कि जो होली रिवर गंगा है वो शिवा के लॉक से फ्लो कर रही है। Next is Golden Temple Punjab. इसके ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है, अभी नहीं बहुत साल पहले का है, आई गेस 2014 में इसके ऊपर क्वेश्चन आया था। सो गोल्डन टेम्पल जो है इसको श्री हरमंदिर साहिब भी बोला जाता है या दरबार साहिब भी बोला जाता है, तो दो और नाम से जाना जाता है। ये मोस्ट पायस साइट है, पिलग्रिमेज साइट अमृतसर पंजाब में। और यहाँ पे सिखिज़्म जो लोग पंजाबी होते हैं या सिख धर्म को फॉलो करते हैं वो ज़्यादा जाते हैं, बट ऐसा कुछ नहीं है। इवन मैंने भी यहाँ पे विज़िट किया है। सो यहाँ पे सारे लोग जा सकते हैं। ये जो टेम्पल है ये मतलब इस वैल्यू पे बिल्ड किया गया है कि यूनिवर्सल ब्रदरहुड एंड इक्वालिटी, सबके बीच में इक्वालिटी और भाईचारा कैसे बढ़े वो। यहाँ पे चार डोर है, मतलब चार डायरेक्शन से ये खुलता है। और जैसे मैंने अभी बताया तो कोई भी फेथ के हो आप, कोई भी रिलीजन मानते हो, आप इस मंदिर में जा सकते हो। ये जो टेम्पल है या स्ट्रक्चर है काफ़ी मेजेस्टिक आर्किटेक्चर है इसका। यहाँ पे जो होली बुक है सिख की, गुरु ग्रंथ साहिब, वो वहाँ पे रखी हुई है। ओके, नेक्स्ट है काशी विश्वनाथ टेम्पल जो कि उत्तर प्रदेश में है।
सो ये जो मंदिर है, मतलब ये बताया गया कि वाराणसी क्या है, ओल्डेस्ट सर्वाइविंग सिटी है पूरे वर्ल्ड की, और वहाँ पे ये लोकेटेड है काशी विश्वनाथ बनारस में। ये भी जो बारह ज्योतिर्लिंग है उसमें से एक माना जाता है। ये जो मंदिर है ये गंगा जो फ्लो करती है वेस्टर्न बैंक ऑफ गंगा, वहाँ पे ये सिचुएटेड है। इस टेंपल के बारे में ये भी बोला जाता है कि एक बार अगर आप काशी विश्वनाथ विज़िट कर रहे हो तो वो इक्विवेलेंट है कि आप जो बाकी सारे ग्यारह ज्योतिर्लिंग विज़िट कर रहे हो। ज्योतिर्लिंग किसके हैं? लॉर्ड शिवा के होते हैं, ठीक है। तो ये टेम्पल अगेन लॉर्ड शिवा का है। इस टेम्पल में काफ़ी एमिनेंट पर्सनालिटीज़ जो हैं वो भी विज़िट कर चुके हैं, जैसे कि आदि शंकराचार्य, स्वामी विवेकानंद, तुलसीदास, गुरु नानक जी। ये भी बिलीव किया जाता है कि इस टेम्पल में जो विज़िट करता है ये काफ़ी एक सेक्रेड टेम्पल माना जाता है और यहाँ पे जाने के बाद आपको मोक्ष प्राप्ति होती है। नेक्स्ट है श्री जगन्नाथ टेम्पल उड़ीसा में। ये टेम्पल जो है ट्वेल्थ सेंचुरी में बिल्ड हुआ था। जगन्नाथ टेम्पल जो है पूरी उड़ीसा में है और इसको पॉपुलरली जगन्नाथपुरी भी बोला जाता है। ये लॉर्ड कृष्णा को डेडिकेटेड है, वन ऑफ द चार धाम्स ऑफ इंडिया है ये। ये जो टेम्पल है इसमें आपको लॉर्ड कृष्णा की ही मूर्ति मिलेगी और उसमें आपको लॉर्ड बलराम जो हैं और गॉडेस सुभद्रा, बलराम उनके भाई माने जाते थे और सुभद्रा उनकी बहन मानी जाती थी। थोड़ा बहुत महाभारत वगैरह अगर कुछ देखा है तो आप रिलेट कर पाओगे। ये टेम्पल एक और रीज़न से काफ़ी पॉपुलर है या फेमस है, हर साल यहाँ पे रथ यात्रा होती है पुरी में और वो रथ यात्रा में ऐसी होता है, मतलब भगवान जो लॉर्ड जगन्नाथ है या लॉर्ड कृष्ण वो रहते हैं, उनके साथ बलराम और सुभद्रा, ये तीन की मूर्तियाँ ऐसे बनाई रहती है और उस रथ से हज़ारों की संख्या में लोग उसको खींच के लेके जाते हैं। तो ये जो रथ यात्रा होती है उसकी वजह से ये काफ़ी जाना माना मंदिर है। नेक्स्ट इज यमुनोत्री टेम्पल जो कि उत्तराखंड में है। यमुनोत्री टेम्पल जो है नाइनटीन सेंचुरी में बिल्ड किया है। अगेन ये उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में है उत्तराखंड के। ये काफ़ी बार डैमेज हुआ है और इसको रीबिल्ड दो बार किया गया है। और ये डैमेज कैसे हुआ है? नेचुरल डिज़ास्टर की वजह से। अनलाइक सोमनाथ जहाँ पे मतलब इन्वेडर्स ने आके डैमेज किया, यहाँ पे ऐसा नहीं, यहाँ पे नेचुरल डिज़ास्टर की वजह से ये डैमेज हुआ है। यहाँ पे रिवर यमुना फ्लो करती है, सेकंड होलीएस्ट रिवर माना जाता है। सबसे होलीएस्ट किसको मानते हैं? गंगा को मानते हैं और उसके बाद यमुना को। और ये मतलब ये भी काफ़ी हाइट पे लोकेटेड है टेम्पल। और इस टेम्पल में जो गॉडेस यमुना है उनकी आप मूर्ति देखोगे कि ब्लैक मार्बल से बनाई गई है। इस टेम्पल का एक और चीज़ है कि यहाँ पे कोई भी गाड़ी बाइक ये सब नहीं जा सकती है बिकॉज़ वहाँ के रोड इस तरीके के नहीं हैं, तो जो भी जाता है यहाँ पे पैर पे ही मतलब फुट पे ही उसको चल के जाना पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट इज मीनाक्षी टेम्पल जो कि है तमिलनाडु में।
This architectural wonder is situated in Madurai, Tamil Nadu. इसका ये लोकेशन याद करना, ये भी हिस्ट्री की बुक में है एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आर्किटेक्चरल वंडर मतलब ये जिस तरीके से बनाया गया है वो बहुत ही अलग है। टेम्पल किसको डेडिकेटेड है? गॉडेस पार्वती, जिनको मीनाक्षी के नाम से यहाँ पे जाना जाता है, hence the name Meenakshi temple. ठीक है, और इनके हस्बैंड कौन है? लॉर्ड शिवा। मदुरई जो है यहाँ ये सेकंड बिगेस्ट सिटी है और इसको oldest, one of the oldest city भी माना जाता है। यहाँ पे एक गोल्डन लोटस टैंक है जो मंदिर में ही सिचुएटेड है और उसको काफ़ी अच्छा माना जाता है। जैसे आपने देखा होगा ना, लोग गंगा में डुबकी लगाते हैं, उसी तरीके से यहाँ पे लोग आते हैं और एक डिप मतलब बहुत ही ऑस्पिशियस माना जाता है। और ऐसा माना जाता है कि इस पॉन्ड को लॉर्ड शिवा ने बहुत पहले से क्रिएट किया, मतलब टेम्पल जब बना है उससे पहले का वो पॉन्ड है। इस टेम्पल की एक और ख़ास बात ये है कि जो new seven wonder of world है उसके लिए इसको नॉमिनेट किया गया था। ठीक है, सेलेक्ट तो नहीं हुआ, जैसे सेवन वंडर ऑफ वर्ल्ड है उसी तरीके से आप देखोगे कि नेचुरल वंडर ऑफ वर्ल्ड्स हैं, फिर इस तरीके से अलग अलग कैटेगरी है। तो new seven wonder of world एक और कैटेगरी बनाई गई थी, उसके लिए इस टेम्पल को नॉमिनेट किया गया था। ओके, नेक्स्ट है अमरनाथ केव टेम्पल जो कि जम्मू एंड कश्मीर में है। This is also a holy cave of Amarnath जो कि लोकेटेड है काफ़ी ऊपर 3888 मीटर, जो हमारी यूनियन टेरिटरी है जम्मू कश्मीर में, वहाँ पे ये लोकेटेड है। ये ज़्यादातर स्नो से कवर्ड रहता है, इसलिए ये मंदिर भी ज़्यादातर क्लोज ही रहता है। समर के मंथ में ये ओपन होता है और मतलब यहाँ पे काफ़ी सारे लोग आते हैं, श्रद्धालु। पाँच हज़ार साल से भी पुराना माना जाता है कि ये केव है। ठीक है, ये मंदिर भी ऐसा ही है, यहाँ पे भी आपको बहुत ही चल के जाना पड़ता है और क्लाइमेट का भी आपको लाइक जम्मू कश्मीर में आप काफ़ी ठंडी होती है, क्लाइमेट का भी यहाँ पे बहुत ही अनसर्टेन रहता है। नेक्स्ट है Lingaraja temple which is in Orissa. So ये टेम्पल जो है ओल्डेस्ट टेम्पल और लार्जेस्ट टेम्पल है इंडिया का, इसको टेम्पल सिटी ऑफ इंडिया भी बोला जाता है। So this is important. Okay, temple city of India. इस टेम्पल को जो बिल्ड किया गया है वो कलिंगा स्टाइल में बिल्ड किया गया है। सो, इसीलिए इस टेम्पल में ना ओनली सिर्फ जो रिलीजियस डिवोटीज़ है, मतलब जिसको धार्मिक आस्था है वो, बल्कि जिसको हिस्ट्री में कुछ इंटरेस्ट है वो लोग भी यहाँ पे विजिट करते हैं। आइडियल या मूर्ति लॉर्ड शिवा की ही है जिसको लिंगराजा बोला गया है। जो भगवान है उनके नाम आप देखोगे अलग अलग होते हैं कुछ कुछ रीजन्स में या स्टेट में, तो वही है। ठीक है, तो लॉर्ड शिवा को ही रिप्रेजेंट करता है और आइडल किसकी है यहाँ पे? लिंगा राजा की। This temple symbolize Lord Shiva and Lord Vishnu और इन दोनों को कॉमनली या एक साथ कंबाइन करके हरि हरा बोला जाता है। ओके, हरि हरा।
इस टेम्पल के एक साइड में एक लेक है जिसको बिंदु सागर बोला जाता है। Okay, Bindu Sagar. Next is Tirupati Balaji temple जो कि आंध्र प्रदेश में है। ये लोकेटेड है हिली टाउन तिरुमाला में जो कि आंध्र प्रदेश में है। और यहाँ पे ये जो टेम्पल है इसको तिरुमाला वेंकटेश टेम्पल के नाम से भी जाना जाता है। ये टेम्पल जो है डिवोटेड है लॉर्ड वेंकटेश को, जिनको पॉपुलरली वहाँ पे बालाजी माना जाता है। अगेन ये इनकारनेशन ऑफ विष्णु है, मतलब विष्णु का एक अवतार माने जाते हैं। ठीक है, इस टेम्पल को सेकेंड रिचेस्ट टेम्पल भी माना जाता है पूरे इंडिया का। साउथ के टेम्पल्स में आप देखोगे काफ़ी ज़्यादा चढ़ावा चढ़ाया जाता है, तो इसलिए वहाँ के टेम्पल बहुत ही रिच होते हैं। इस टेम्पल में ये भी माना जाता है कि बहुत सारे जो साउथ इंडियन डायनेस्टी के रूलर्स रहे हैं उन्होंने भी विज़िट किया है। यहाँ पे बहुत सारे फेस्टिवल्स वगैरह भी सेलिब्रेट किया जाता है। यहाँ पे जो प्रसाद ऑफर किया जाता है वो बहुत ही, मतलब उसका एक यूनिक टेस्ट बोला जाता है कि बहुत ही यूनिक टेस्ट होता है और उसकी वजह से ये बहुत ही फेमस है। यहाँ पे जो हेयर ऑक्शन होती है, जैसे आपको पता होगा जो कुछ कुछ उसमें होता है, छोटे बच्चों के बाल नहीं काटते, मुंडन करवाते हैं उनका एक सर्टन एज के बाद, तो जो वो मुंडन करवाते हैं उनका जो हेयर होता है उसको कलेक्ट करके यहाँ पे ऑक्शन किया जाता है, ऑक्शन ऑफ हेयर। और यहाँ पे उसी से इनको सबसे ज़्यादा पैसा मिलता है इस मंदिर को, अराउंड सिक्स मिलियन यूएस डॉलर हर साल ये लोग कमाते हैं जस्ट हेयर ऑक्शन से। ओके, नेक्स्ट टेम्पल है कंचीपुरम टेम्पल जो कि तमिलनाडु में है। इस तरीके से ये टेम्पल दिखता है। The city of thousand temple Kanchipuram Tamil Nadu is one of the seven secret places in India where the people can attain moksha as per Hindu religion. तो हिंदू रिलीजन के हिसाब से सात सीक्रेट प्लेसेस हैं जहाँ पे लोगों को मोक्ष मिलती है। This is one of them. ये जो टेम्पल है कांचीपुरम का, इसके आर्किटेक्ट बहुत ही फैसिनेटिंग माने जाते हैं। Next is Khajuraho in Madhya Pradesh. इसके बारे में भी मैंने आपको यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में बताया था, बिकॉज इसको यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट मिला हुआ है। Okay, so Khajuraho is a town in the state of Madhya Pradesh. यहाँ पे बहुत सारी मंदिरें हैं, एक मंदिर नहीं है, बहुत सारे, जो कि टेंथ से ट्वेल्थ सेंचुरी के बीच में बिल्ड किया हुआ है। ये सारे जो मंदिर है ये छोटे छोटे मॉन्यूमेंट्स है, पूरे बीस स्क्वायर किलोमीटर तक फैला हुआ है। एंड येस, इसको यूनेस्को की तरफ से वर्ल्ड हेरिटेज साइट मिला हुआ है। ये जो सारे टेम्पल हैं ना, ये सैंड स्टोन के बने हुए हैं और जो भी हिंदुइज्म और जैनिज्म गॉड्स या गॉडेस हैं उनको ये डेडिकेटेड है। यहाँ पे इरोटिक कार्विंग्स भी आपको देखने के लिए मिलेगा। प्लस ऐसा माना जाता था कि यहाँ पे 75 से ज़्यादा टेम्पल्स थे, लेकिन आज के हिसाब से अगर देखें तो ओनली 20 टेम्पल एग्जिस्ट करते हैं यहाँ पे। इसको तीन जोन में भी डिवाइड किया हुआ है इस टेम्पल को, eastern, western and southern zone. ये सबसे ज़्यादा अपने इसी खजुराहो में ही एक लार्जेस्ट टेम्पल है शिव भगवान का, जिसको बोलते हैं खेदरिया महादेव टेम्पल। तो उसके लिए जाना जाता है या उस टेम्पल को विज़िट करने के लिए सबसे ज़्यादा लोग आते हैं। यहाँ पे एक एनुअल डांस फेस्टिवल भी होता है, वो भी सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है विरूपाक्ष टेम्पल जो कि कर्नाटका में है। ये टेम्पल सेवेंथ सेंचुरी में बिल्ड किया गया था एंड ये फेमस है बिकॉज ये फंक्शनिंग टेम्पल है, मतलब यहाँ पे चीज़ें होती रहती है कुछ ना कुछ। एंड ये लोकेटेड है विलेज ऑफ हम्पी में। हम्पी में और भी काफ़ी सारे टेम्पल है, लेकिन उसमें से ये one of the most famous है। इसको भी again UNESCO world heritage site मिला हुआ है, ठीक है। All heritage site of Hampi जो है ना, इसको इकट्ठे यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट दिया हुआ है। ये टेम्पल जो है ये लॉर्ड शिवा को डेडिकेटेड है। विरूपाक्ष टेम्पल जो है ये काफ़ी रिलीजियस सेंटर माना जाता है और ये एक पॉपुलर टूरिस्ट डेस्टिनेशन भी है। लॉर्ड शिवा जो है उनका एक फॉर्म है विरूपाक्षा, उसमें मतलब उस फॉर्म में पूजा की जाती है यहाँ पे। और यहाँ पे बहुत सारे फेस्टिवल्स तो होते हैं, साथ साथ में जो शादी वगैरह होती है या एंगेजमेंट्स, ये सब भी यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाता है। नेक्स्ट है अक्षरधाम टेम्पल जो कि दिल्ली में है। ये कंस्ट्रक्ट किया गया था शास्त्र बेस्ड प्रिंसिपल पे। ये लोकेटेड है यमुना रिवर के पास एंड दिल्ली में है। ये टेम्पल काफ़ी ऑथेंटिक है और ये एक तरीके से एंशिएंट आर्किटेक्चर जो है उसको रिफ्लेक्ट करता है या उससे रिजेंबल करता है। इस टेम्पल में लॉर्ड स्वामी नारायण की पूजा की जाती है जो अगेन इनकारनेशन ऑफ विष्णु माने जाते हैं। यहाँ पे 11 फीट आइडियल है, मतलब 11 फीट का जो गॉड की मूर्ति है वो है। और टेम्पल आप देख सकते हो जो राजस्थानी पिंक स्टोन टाइप का स्टाइल है, जैसे राजस्थान को पिंक सिटी भी बोला जाता है क्योंकि वहाँ के जो चीज़ें हैं वो अलग से ही पिंक स्टोन से बने होते हैं, तो उसी स्टोन से ये टेम्पल भी बना गया है। इस टेम्पल में काफ़ी लाइटिंग अरेंजमेंट भी की गई है, तो रात को ऐसा माना जाता है कि ये और भी बहुत ही सुंदर दिखता है। और यहाँ पे बहुत सारी एक्टिविटीज़ भी होती है, बहुत आप मूवी में भी देखोगे ये सब टेम्पल का कहीं कहीं आपको दिखेगा, एग्जीबिशंस होती है यहाँ पे। Then light and music show भी यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। Next is Gommateshwara temple in Karnataka. ये जो टेम्पल है ये श्रवणबेलगोला टाउन है कर्नाटका का, वहाँ लोकेटेड है। गोमतेश्वरा टेम्पल जो है ये लॉर्ड बाहुबली को डेडिकेटेड है, जिनको इन्हीं नाम से जाना जाता है, तो इनके नाम पे ही ये टेम्पल है। टेंथ सेंचुरी में ये बिल्ड किया गया था एंड जैन कम्युनिटी का ये एक पिलग्रिमेज साइट माना जाता है। यहाँ पे काफ़ी बड़ी स्टैचू है जो आपको आगे फ़ोटो में भी दिख रही थी, तो ये स्टैचू है बहुत ही बड़ी है, इट इज़ 58.8 फीट। और ऐसा माना जाता है कि एक सिंगल स्टोन से ही इसको कार्व आउट किया गया है। ऐसा आपका एक क्वेश्चन भी आया था प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में कि कौन सी टेम्पल है जिसको सिंगल स्टोन से कार्व आउट किया गया है। सो, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन ना पूछ के कुछ उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया जाए। ये जो टेम्पल, सॉरी आइडियल है बाहुबली की, इसमें तीन लैंग्वेज में नीचे इंस्क्रिप्शन भी आपको मिलेगी, इन मराठी, कन्नड़ा एंड तमिल। इन तीन लैंग्वेज में आपको इंस्क्रिप्शन भी नीचे मिल जाएगी। बहुत सारे इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स जो होते हैं जैन कम्युनिटी के वो यहाँ पे सेलिब्रेट किए जाते हैं।
नेक्स्ट इज़ रणकपुर टेम्पल जो कि राजस्थान में है। तो रणकपुर एक विलेज है पाली डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान में। ये टेम्पल वहाँ पे सिचुएटेड है between Udaipur and Jodhpur. This is a very famous pilgrimage site in India and fifteen century में बिल्ड किया गया था। ये भी एक जैन टेम्पल है जो लॉर्ड आदिनाथा को डेडिकेटेड है। जैसे हिंदू धर्म में सेक्रेड साइट होते हैं उसी तरीके से पांच सेक्रेड साइट्स है जैनिज़्म में भी, तो ये one of the five sacred site माना जाता है। इसका आर्किटेक्ट काफ़ी अच्छा है और इसको नॉमिनेट किया गया था again new seven wonder of world जो है उसमें। ये काफ़ी लाइट मार्बल से बिल्ड किया गया है और इसमें अराउंड 1400 पिलर्स हैं। तो आपको ये पिलर्स ऐसे दिख रहे हैं ना, ऐसे अराउंड 1400 पिलर्स हैं यहाँ पे। ओके, और इस मंदिर में ना नेचुरल सनलाइट आती है, उसी से ही इस मंदिर में उजाला है, इसमें कोई ऐसे एक्सटर्नल लाइटिंग वगैरह नहीं की गई है। नेक्स्ट इज शिरडी के साई बाबा जो हैं, ये महाराष्ट्र में इनका टेम्पल है। ये एक होली टेम्पल है साई बाबा का, जो ऐसा माना जाता है कि 1922 में बिल्ड किया गया था। शिरडी महाराष्ट्र में लोकेटेड है, मुंबई से थोड़ा सा दूर है ये, एक छोटा सा टाउन है शिरडी, वहाँ पे ये है। साई बाबा से इसको एसोसिएट किया जाता है। काफ़ी ज़्यादा एरिया में फैला हुआ है, 200 स्क्वायर किलोमीटर्स एरिया में, और माना जाता है कि जो साई बाबा है उनकी समाधि यहाँ पे है। बहुत सारे डिवोटीज़ यहाँ पे आते हैं साई बाबा से प्रेयर करने। इसका मंदिर पहले ये सिल्वर सा था, अभी इसको गोल्ड के उसमें भी कर दिया गया है। नेक्स्ट है Shri Padmanabha Swamy temple in Kerala. Thiruvananthapuram जो है कैपिटल ऑफ केरला, इसका लिटरली मीनिंग क्या होता है? City of Lord Anantha. So ये जो टेम्पल है लॉर्ड विष्णु को ही डेडिकेटेड है और 108 जो विष्णु के टेम्पल्स हैं उसमें से एक माना जाता है। इस टेम्पल का काफ़ी स्ट्रिक्ट ड्रेसिंग कोड है जो हमने अभी आगे तक किसी टेम्पल में नहीं देखा। तो यहाँ पे स्ट्रिक्ट है कि मेन जो है वो धोती में ही आएंगे, कोई भी शर्ट या कुछ नहीं पहनेगा, और वुमेंस जो है वो साड़ी या ब्लाउज स्कर्ट इन सब में ही आएगी, ठीक है। ये भी one of the richest temple in the world माना जाता है। ओके, नेक्स्ट है द्वारिकाधीश टेम्पल जो कि गुजरात में है। ये लॉर्ड कृष्णा का घर माना जाता है। द्वारिकाधीश टेम्पल जो है द्वारिका सिटी गुजरात में सिचुएटेड है। इसको जगत मंदिर भी बोला जाता है। इसके दो डोर है, एक एंट्री के लिए एक एग्जिट के लिए, और इसको स्वर्ग दरबार मतलब डोर ऑफ हेवन बोला जाता है, जहाँ से आप घुसते हो और जहाँ से आप एग्जिट करते हो, मतलब जहाँ से बाहर निकलते हो, उसको मोक्ष द्वार या डोर ऑफ लिबरेशन भी बोला जाता है।
This temple is also part of Char Dham Yatra and ये टेम्पल अगेन रिवर गोमती के बैंक पे सिचुएटेड है। तो ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं, टेम्पल हो गया, कोई फेमस मॉन्यूमेंट हो गई या कोई सिटी जो किसी रिवर के बैंक पे सिचुएटेड है, वो क्वेश्चन भी आता है, ठीक है। यहाँ पे लॉर्ड कृष्णा की आपको देखिए कि मतलब लॉर्ड कृष्णा का मंदिर है तो उन्हीं के जो डिवोटी होते हैं वही आते हैं। Next is Lakshmi Narayan temple जो कि दिल्ली में है। इसको महात्मा गांधी ने इनॉग्रेट किया था और बिल्ड करवाया गया था एक इंडस्ट्रियलिस्ट जिनका नाम है बालदेव दास बिरला। आप बहुत सारी जगह पे बिरला मंदिर भी देखेंगे, ठीक है। तो उन्होंने बिल्ड करवाया था एंड इनॉग्रेट किया था महात्मा गांधी ने। यहाँ पे किसी भी कास्ट के लोग, किसी भी क्रीड के लोग यहाँ पे विजिट कर सकते हैं। और जो यहाँ पे लक्ष्मी नारायण विच इज़ मतलब गॉडेस लक्ष्मी और भगवान विष्णु, उनकी आपको मूर्ति देखने के लिए मिलेगी। इन दोनों भगवान के साथ साथ यहाँ पे आपको Lord Shiva, Lord Hanuman, Lord Krishna, Lord Ganesh, Lord Buddha, इनके भी आइडल्स देखने के लिए मिलेंगे। ये टेम्पल भी अराउंड 7.5 एकड़ की लैंड पे फैला हुआ है। काफ़ी बड़ा टेम्पल है और दिल्ली में है तो काफ़ी ह्यूज ऑडियंस भी अट्रैक्ट करता है। नेक्स्ट है इस्कॉन टेम्पल जो कि उत्तर प्रदेश में है। Now I know some of you might have visit ISKCON temple. तो इस्कॉन टेम्पल जो है ये बहुत सारे सिटीज़ में है, not only in Uttar Pradesh. आप हर जगह पे या मैक्सिमम सिटीज़ में आप इसको देख पाओगे, जैसे मुंबई में है, कोलकाता में है, ऐसे मेजर सिटी में आपको मिलेगा। इस्कॉन जो है बेसिकली ये शॉर्ट फॉर्म है किस चीज़ का, International Society for Krishna Consciousness. Okay, ये एक रिलीजियस मूवमेंट चला था, जैसे आपने भक्ति मूवमेंट पढ़ा होगा हिस्ट्री में, उसी तरीके से रिलीजियस मूवमेंट भी है, तो ये उसी का एक पार्ट है। तो ये एक पूरी सोसाइटी है। फुल फॉर्म क्या है मैं रिपीट कर देती हूँ, International Society for Krishna Consciousness. Okay, तो ये इस्कॉन के जो भी टेम्पल हैं कहीं पे भी आप देखोगे तो वो कृष्ण भगवान को ही डेडिकेटेड आपको मिलेंगे। ये जो उत्तरा उत्तर प्रदेश वाला मंदिर है इसको कृष्णा बलराम मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। जैसे मैंने आपको फुल फॉर्म बताया, यहाँ से आप नोट कर सकते हो। ये जो मंदिर है 1975 में बिल्ड किया गया था। वृंदावन जो है मथुरा में, वहाँ पे ये बिल्ड किया गया है। ऐसा माना जाता है कि लॉर्ड कृष्णा जो है अपने यंगर डेज में वहाँ रहे हैं, मतलब जब वो बच्चे थे वो वृंदावन में रहते थे, ऐसा माना जाता है। इस्कॉन टेम्पल इसलिए भी जाना जाता है बिकॉज़ यहाँ जो क्लीनलीनेस स्टैंडर्ड है वो बहुत ही अच्छा होता है। मतलब जो भी मंदिर होंगे इनके आपको बहुत ही साफ़ सुथरे मंदिर दिखेंगे। नेक्स्ट इज महाबोधि टेम्पल जो कि बिहार में है। This is located in ancient city of Bodh Gaya, Bihar. तो बोधि गया जो एक सिटी है बिहार में, वहाँ पे ये लोकेटेड है। महाबोधि टेम्पल का मतलब होता है ग्रेट अवेकनिंग टेम्पल, ठीक है। इसको किंग अशोका ने बनाया था। ऐसा माना जाता है कि यही वो जगह है जहाँ प्रिंस सिद्धार्था, जिन्होंने अपना आ, मतलब निर्वाणा जिनको अटेन हुआ था और वो लॉर्ड बुद्धा बन गए थे एज ऑफ 35 पे, ठीक है।
ये टेम्पल जो है इसका भी आर्किटेक्चर स्टाइल बहुत ही यूनिक है और बहुत ही ऑथेंटिक है, इसलिए इस टेम्पल को भी UNESCO world heritage site list में डाला हुआ है। तो जैसे मैंने बताया लॉर्ड बुद्धा से रिलेटेड है, तो यहाँ पे जो भी बुद्धिज़्म को फॉलो करते हैं वो लोग जाते हैं एंड ये एक बहुत ही पॉपुलर पिलग्रिमेज साइट है for people who follow Buddhism. Next है कामाख्या टेम्पल जो कि आसाम में है। नीलाचल हिल जो है western part of Guwahati Assam में, वहाँ पे ये टेम्पल लोकेटेड है। According to Kalki Puran, Kamakhya temple is one of the four primary Shakti Peeth of goddess Sati. तो गॉडेस सती जो थी उनके बहुत सारे शक्ति पीठ है ऑल ओवर इंडिया में, ठीक है। ये आपको अलग-अलग दिखेंगे, कहीं पे 18 माने जाते हैं, कहीं पे 21, कहीं पे 4, आपको ऐसे अलग-अलग दिखेंगे। इसके पीछे भी कहानी है, मैं पूरा तो आपको नहीं बताऊंगी, मैं लाइक थोड़ा सा बता देती। तो जो ऐसा माना जाता है ना कि गॉडेस सती जो है उनके body parts all over India मतलब, अ, गिरे थे, तो वहीं पे य-, उनके शक्तिपीठ बनाए गए थे। तो ये ऐसा माना जाता है जो गर्भगृह बोला जाता है, टेम्पल ऑफ वूम। तो गॉडेस सती जो है उनका वूम यहाँ पे गिरा था और इसीलिए इस मंदिर में बहुत सारा मतलब तंत्र मंत्र जो होता है ना वैसी चीज़ें भी होती है। और, अ, किसी को भी जैसे वुमेनहुड को लेके कुछ प्रॉब्लम है, मेंस्ट्रुएशन को लेके कुछ प्रॉब्लम है या फर्टिलिटी इश्यूज़ है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे होती है विद तंत्र मंत्र, ठीक है। ये एक टेम्पल जो है एक और रीज़न की वजह से यूनिक है, बिकॉज यहाँ पे वुमेनहुड को सेलिब्रेट किया जाता है। ये रिवर ब्रह्मपुत्र के पास है, तो यहाँ पे ऐसा भी माना जाता है कि जो, अ, ब्रह्मपुत्र रिवर है वो हर साल जून के मंथ में जो इस मंदिर के पास है वो रेड टर्न हो जाता है, ठीक है। अब ये मिथ है या सच है, I am not telling you about that. इस टेम्पल के पीछे क्या लेजेंड है मैं आपको वो बता रही हूँ, ओके। नेक्स्ट है नीलकंठ महादेव टेम्पल जो कि उत्तराखंड में है। ये जो टेम्पल है हिल टाउन ऑफ ऋषिकेश में बिल्ड है। ये जो टेम्पल है this is also a most prominent Hindu pilgrimage site जो कि नीलकंठ को डेडिकेटेड है। नीलकंठ कौन है? लॉर्ड शिवा के इनकारनेशन। आपने बहुत सारे इमेजेस देखे होंगे जहाँ पे, अ, भगवान शिव का जो नेक पोर्शन होता है, गला, वो नीला होता है। क्यों? क्योंकि इसके पीछे अगेन स्टोरी है, जब गॉड्स और असुरों के बीच में फाइट हो रही थी कि कौन उस पॉइजनस ड्रिंक को पिएगा समुद्र मंथन के टाइम, तो लॉर्ड शिवा ने उसको पी लिया था। एंड यही रीज़न है कि वो अपने गले के अराउंड सांप भी रखते हैं, ठीक है। तो उनका गला जो है थ्रोट वो, अ, ब्लू कलर का हो गया, इसलिए उनका नाम यहाँ से पड़ा है Neelkanth, okay, Neelkanth Mahadev temple. Next है मुक्तेश्वरा टेम्पल इन उड़ीसा। ये जो टेम्पल है टेंथ सेंचुरी के अराउंड बना है, लॉर्ड शिवा को ही डेडिकेटेड है, लॉर्ड ऑफ स्पिरिचुअल फ्रीडम के नाम से भी जाने जाते हैं।
मुक्तेश्वरा, मुक्ति टर्म आप थोड़ा सा देखोगे पढ़ोगे तो आपको समझ आने लगेगा, ठीक है। सो, इसका मतलब होता है freedom from the cycle of life and death. Life and death की जो साइकिल होती है, जैसे अलग अलग धर्म में आप देखोगे अलग अलग माना जाता है, जैसे बोलते हैं आपके सात जन्म होते हैं, फिर कोई कोई उसमें आप देखोगे जैसे आफ्टर लाइफ होता है, ये जो भी जहाँ पे जैसा भी माना जाता है, तो ये जो साइकिल है लाइफ एंड डेथ का, इससे फ्रीडम मिल जाएगी, ऐसा माना जाता है ये, ठीक है। तो ये टेम्पल, इसको जेम ऑफ उड़ीसा आर्किटेक्ट भी बोला जाता है। This is also an important point, you can note it down. Next is Shri Krishna Janmabhoomi temple जो कि उत्तर प्रदेश में है। तो जो भी भगवान कृष्ण के ज़्यादातर टेम्पल है वो उत्तर प्रदेश में ही आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो जैसे मैंने बताया कि मथुरा को माना जाता है कि लॉर्ड कृष्ण का वो बर्थ प्लेस है, तो यहाँ पे जो भी Famous Temple है कृष्णा के वो यहीं मिलेंगे। तो श्री कृष्ण जन्मभूमि मतलब जहाँ पे कृष्ण जी का जन्म हुआ था, ठीक है, जन्मभूमि टेम्पल। सो यही यहाँ पे बिलीव किया जाता है कि ये टेम्पल एग्जैक्टली उसी जगह पे बिल्ड है जहाँ पे कृष्ण जी का जन्म हुआ था। नेक्स्ट है बांके बिहारी टेम्पल जो अगेन उत्तराखंड में है। तो बांके बिहारी किसको बोला जाता है? ये भी कृष्ण जी को ही बोला जाता है, ठीक है। ये फेमस कृष्ण टेम्पल ही है जो कि वृंदावन में लोकेटेड है, मथुरा डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश में। ये भी एक सेक्रेड प्लेस है इंडिया का। और अगेन यहाँ पे लॉर्ड कृष्ण ने अपना चाइल्डहुड स्पेंड किया था, ऐसा माना जाता है। Next is Karni Mata temple जो कि राजस्थान में है। ये जो टेम्पल है देशनोक इन राजस्थान में लोकेटेड है। ये करनी माता को डेडिकेटेड है ये टेम्पल, और ऐसा माना जाता है कि लैक्स ऑफ डिवोटी आते हैं हर साल। इस मंदिर को एक और रीज़न की वजह से जाना जाता है, यहाँ पे रैट्स की पूजा होती है, ठीक है, चूहों की। वैसे ये माता का मंदिर है, गणेश भगवान का नहीं है। गणेश भगवान का वाहन होता है रैट, तो उधर अगर पूजा होती तो कुछ मतलब समझ पे आता। यहाँ पे रैट की पूजा होती है एंड जो भी प्रसाद वगैरह हो चढ़ता है इधर माता को, उसको पहले चूहे खाते हैं और उसके बाद वो प्रसाद लोगों में बांटा जाता है। ये जो करनी माता है ये इनकारनेशन ऑफ गॉडेस दुर्गा मानी जाती है, मतलब दुर्गा माता का एक रूप मानी जाती हैं, ठीक है। And next is Sabarimala temple in Kerala. इस टेम्पल के बारे में I am sure सबने सुना होगा, बिकॉज ये टेम्पल कुछ सालों पहले बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी में रहा है और ये काफ़ी साल तक कंट्रोवर्सी में रहा है। क्यों रहा है? बिकॉज इस टेम्पल में फीमेल्स अलाउड नहीं है फ्रॉम एज टेन टू फिफ्टी, ठीक है। जो भी गर्ल्स टेन से छोटी हैं या फिफ्टी के बाद की जो वुमेन है वो इस टेम्पल पे जा सकती है, लेकिन टेन टू फिफ्टी एज की जो भी फीमेल है वो नहीं जा सकती। इस टेम्पल का ऐसा रूल था, ठीक है। तो ये कहाँ लोकेटेड है? वेस्टर्न घाट में। सबरीमाला टेम्पल जो है ये केरला में है एंड इसके आसपास आप देखोगे एटीन से ज़्यादा हिल्स एंड डेंस फॉरेस्ट पूरा सराउंडेड है। ये एक एनुअल पिलग्रिमेज सेंटर है इंडिया का, जहाँ पे एस्टिमेटेड ये माना जाता है कि फिफ्टी मिलियन या उससे ज़्यादा जो लोग हैं वो आते हैं चल के कोई भी कास्ट हो, रिलीजन हो उसके, ठीक है। हर साल यहाँ पे इतने ज़्यादा लोग आते हैं। So that's it in this video guys. मुझे जितने भी इंपॉर्टेंट टेम्पल्स लगे मैंने सबको ऐड कर दिया है। In case you feel like you need to study in more depth, तो जो भी टेम्पल या फेमस मॉन्यूमेंट्स है ये सारा मैंने आपको एक लिस्ट दिया हुआ है एक, अ, आपकी स्टडी मटेरियल में जीके सेक्शन में, तो आप उसको रेफ़र कर सकते हो। एंड टेम्पल ऑफ इंडिया पे आपको एक टेस्ट भी मिल जाएगा, तो जैसे ही आपका सेशन कंप्लीट हो जाता है, आपको ये चीज़ें समझ आ गई, आप जाके टेस्ट भी अटेम्प्ट कर लेना ताकि आपको ये भी पता चल जाए क्वेश्चन किस टाइप से आते हैं। Okay, I hope you enjoy today's session. Thank you so much for watching.